वेलकम टू आवर चेनल इंसाइड मेडिकल एजुकेशन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ASO टाइटर टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं ASO जिसका पूरा नाम एंटी स्ट्रेप्टोलाइसीन O होता है यह एक तरह का एंटी बोडी है जो स्ट्रेप्टोलाइसीन एंजाइम के खिलाफ हमारे बोडी में बनता है स्ट्रेप्टोलाइसीन एंजाइम स्ट्रेप्टो कोकस बेक्टरिया के दोरा निकाला गया एक एक्जो टॉक्सीन है यह टॉक्सीन तब निकलता है जब हमारे शरीर में स्ट्रेप्टो कोकस नामक बेक्टरिया का इंफेक्शन हो जाता है ASO टाइटर टेस्ट से हमें यह पता चलता है कि मनुश्य के शरीर में स्ट्रेप्टो कोकस बेक्टरिया का इंफेक्शन हुआ है या नही क्यूंकि जब हमारे शरीर में किसी भी बैक्टरिया का इंफेक्शन होता है तो उसके खिलाफ बोडी में एंटी बोडी तयार होता है यदि स्ट्रेप्टो कॉकस बैक्टरिया का इंफेक्शन हुआ होता है तो उस बेक्ट्रिया के टॉक्सीन के खिलाफ हमारे शरीर में anti-esteptolysin O namaq antibody का निरमान हो जाता है यह antibody इस बात को सुचित करता है कि इस वेक्टी के शरीर में exceptococcus infection है यह infection खास करके उस condition में और तिवर हो जाती है जब इस infection को सही से treatment नहीं दिया जाए सही से treatment नहीं दिये जाने का एक important कारण यह होता है कि किसी-किसी मनुशी के सरीर में steptococcus का infection होने पे शुरुवाती अवस्था में उसके symptoms का पता नहीं चलता है लेकिन जब यही infection post-steptococcus infection cause करता है तो उसके बाद severe condition पैदा हो जाती है जैसे endocarditis, galomerulonephritis तथा rheumatic fever फिर इन complication को treatment देने के लिए डाक्टर इस बात को निर्देश करते हैं कि इसका anti-steptococcus or titer test क्या जाना चाहिए क्योंकि यदि anti-steptococcus or titer test positive आता है यह इस बात को सुचित करता है कि इसे post-steptococcus infection का complication हुआ है तो पहले उस steptococcus के against antibiotic दिया जाता है क्योंकि steptococcus infection के बाद शरीर में 3-8 सब्ता तक steptococcus के खिलाफ जो antibody बनता है anti-steptococcus O यह बलट में मौजूद रहता है यह इस बात को सुचित करता है कि यह complication post-steptococcal complication है अब यह जानते हैं कि anti-steptococcin O का normal range कितना होना चाहिए एडल्ट में anti-steptococcin O का normal range 200 से कम माना गया है जबकि 0 से 5 वर्स तक के उमर के बच्चों में इसका normal range 100 से कम होना चाहिए तो conclusion के तौर पर यह कहा जा सकता है कि anti-steptococcin O titer test इसलिए क्या जाता है कि body में steptococcal infection है या नहीं So friends this is the video on anti-steptococcin O titer test Hopefully this video will be helpful for you Thank you for watching